Hey guys wheels and miles की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम अनिकेत है और आज की वीडियो ना बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है। थंबनेल देख करके आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस गाड़ी का Review लेकर के आया हूँ। सबसे पहली Indian made hatchback Tata Indica के बारे में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि इस गाड़ी में ना कुछ ऐसे फीचर्स है जो आप भले कितने पैसे दे दो, किसी भी फाइव सीटर गाड़ी में आज के टाइम में वो फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं Tata indica जीटा का कंप्लीट डिटेल्ड Review. तो आज मैं बात करने वाला हूँ इंडियन कार मेकर द्वारा सबसे पहली बनाई जाने वाली hatchback के बारे में। आप लोग सामने का हुलिया देखकर पहचान ही गए होंगे कि मैं कौन सी गाड़ी की बात कर रहा हूँ। ये है Tata indica जीटा, यानी कि जो सेकंड वर्जन आया था इसका Tata indica का, उस मॉडल का Review करने वाला हूँ। शुरुआत करते हैं इस गाड़ी के चाबी से। तो यहाँ पर ना आपको ऐसी नॉर्मल की मिल जाती है, कोई भी रिमोट फंक्शन यहाँ पर नहीं मिलता। हालांकि की का साइज काफ़ी बड़ा दिया गया है, लेकिन नॉर्मल की है, कोई भी रिमोट फंक्शन वगैरह आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। फ्रंट लुक की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी खूबसूरत प्यारा सा फ्रंट लुक मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्रोम इंसर्ट मिल जाती है ऊपर की तरफ, और क्रोम इंसर्ट्स ना यहाँ पर भी आती थी, या एक दो तीन चार जगहों पर क्रोम इंसर्ट्स आती थी, लेकिन क्योंकि ये क्रोम इंसर्ट्स अब निकल चुकी है, गाड़ी काफ़ी पुरानी है, तो ये आपको यहाँ पर नहीं दिख रही है। लेकिन विदाउट क्रोम इंसर्ट्स भी आपको ग्रिल काफ़ी खूबसूरत लगने वाला है। हेडलैम्प यूनिट की बात करें ना तो headlamp normal halogen reflector, projector नहीं, रिफ्लेक्टर हेडलैम्प मिलते थे। यहाँ पर टर्न इंडिकेटर और ये सारी चीज़ें आपको पूरा सेटअप जो है ये हैलोजन बल्ब के साथ ही मिलता था। प्रोजेक्टर का कॉन्सेप्ट ही नहीं था उस वक्त, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती थी। हेडलैम्प का थ्रो हालांकि काफ़ी अच्छा खासा आता था तभी। आजकल की गाड़ियों में जिसमें हैलोजन बल्ब आता है ना, उसमें हेडलैम्प का थ्रो काफ़ी कम देखने को मिलता है, लेकिन इस गाड़ी के मामले में ऐसी कहानी नहीं थी, काफ़ी अच्छा खासा हेडलैम्प का थ्रो हुआ करता था। साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर ना आपको साइड बॉडी क्लैडिंग देखने को मिल जाती थी। ये देख रहे हो, बॉडी कलर में आपको साइड बॉडी क्लैडिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर भी आपको एक पट्टी मिल जाती है ब्लैक कलर की, जो कि काफी अच्छी दिखती है इस गाड़ी के ऊपर। और इस गाड़ी में ना आपको व्हील्स हालांकि थोड़े छोटे-छोटे दिखाई दे रहे होंगे, 13 इंच के स्टील रिम्स यहाँ पर इस गाड़ी में आपको मिलते हैं। इसकी बजाय अगर 14, 15 या 16 इंच के व्हील्स, 16 तो चलो बहुत बड़ा हो गया, लेकिन 15 इंच के व्हील्स देते ना तो थोड़ा सा प्रपोर्शनेट लग जाता, क्योंकि ये गाड़ी ना टॉल बॉय डिजाइन के साथ आती थी, काफी ऊंची गाड़ी है, लेकिन उस हिसाब से अगर व्हील्स देखें ना तो छोटे-छोटे लगते हैं। लेकिन स्टील रिम्स मिलते थे। कुछ ऐसी व्हील कैप यहाँ पर मिलती थी। ये जो व्हील कैप है ना, ये आप देख रहे हो, ये आज भी tata टियागो वगैरह जैसी गाड़ियों में बेस मॉडल में ये ऐसी ही व्हील कैप आज भी आती है tata के लोगों के साथ। तो देखो यार, ये गाड़ी लगभग 15 साल पुरानी है, 15 साल में इन्होंने व्हील कैप भी नहीं बदली है। ऐसी व्हील कैप आपको आज भी बेस मॉडल की tata कार्स में मिलती है। आपको 5 वेरिएंट्स मिलते थे, एक तो था जी एल, फिर आता था जी एल ई, फिर आता था जी एल एस, यानी कि ये जो थर्ड वेरिएंट है ये जी एल एस वेरिएंट है, फिर आता था जी एल जी और टॉप मॉडल जो था उसको बोलते थे जी एल एक्स।
तो ये वेरिएंट जी एल एस है, यानी कि थर्ड वेरिएंट है। इसमें आपको पावर स्टीयरिंग, एसी, ये सारी चीज़ें मिल जाती थी। जो बेस मॉडल था ना उस वक्त, उसमें आपको पावर स्टीयरिंग, एसी वगैरह भी नहीं मिलता था। और साइड मिरर्स कुछ ऐसे लीफ शेप में आया करते थे और ये डोर हैंडल्स जो है वो भी ब्लैक फिनिश में आया करते थे। और ग्लास एरिया ना इसका काफ़ी बड़ा है। अगर आप ध्यान से देखोगे ना ग्लास एरिया को, तो tata सफारी का जो सेकेंड रो ग्लास एरिया आता था ना, जो पुरानी वाली सफारी आती थी, उसका आपको कुछ ऐसा ही सिमिलर डिज़ाइन दिखने वाला है। तो सेकेंड रो का कांच का डिज़ाइन ना, ये सफारी में भी ऐसे ही कैरी फॉरवर्ड किया था, इसे ही थोड़ा सा बड़ा करके सफारी में लगा दिया था। यहाँ पर आती है चाबी लगाने के लिए जगह, तो मैनुअल की है चाबी, चाबी से आप डोर लॉक एंड अनलॉक कर सकते हो। यहाँ पर ब्लैक डोर हैंडल्स मिलते हैं। रेयर प्रोफाइल की बात करें ना, तो रेयर काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये लंबे लंबे लाइट्स यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर भी कंप्लीट हैलोजन सेटअप ही मिलता है। यहाँ पर ब्रेक लाइट है, यहाँ पर रिवर्स लाइट, टर्न इंडिकेटर और नीचे की तरफ रेयर फॉग लैम्प भी आपको मिल जाता है। ये देख सकते हो वेरिएंट की बैजिंग यहाँ पर दी गई थी जो कि गिर चुकी है अभी, जी एल एस जीटा और indica की बैजिंग इस तरफ दी गई है। और ये tata मोटर्स का लोगो यहाँ पर बीच में मिल जाता था। यहाँ पर टेलगेट अगर ओपन करना चाहो तो यहाँ से चाबी लगाकर ओपन कर सकते हो। बम्पर यहाँ पर ऐसा कुछ बॉडी कलर में मिलता था। जो बेस वेरिएंट था ना उसमें बम्पर वगैरह भी ब्लैक फिनिश में मिल जाता था। अपर वेरिएंट्स में, यानी कि जैसे ये थर्ड वेरिएंट है, इस वेरिएंट से बॉडी कलर बम्पर वगैरह चालू हो जाते थे। यहाँ पर आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर भी मिलता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी मिलता है। ये सारी चीज़ें आपको मिलती थी। हालांकि रेयर वॉशर, वाइपर, डिफॉगर ये सारी चीज़ें तो मिसिंग थी। टॉप मॉडल में आपको वो सारी चीज़ें भी मिल जाती थी। अब चलते हैं इस गाड़ी के अंदर। सबसे पहले ना मैं आपको बूट स्पेस दिखाता हूँ इस गाड़ी की। तो चलो टेल गेट ओपन कर लेते हैं। हाँ, तो टेल गेट हो गई है ओपन। ये देखो डोर की ओपनिंग काफ़ी वाइड है, काफ़ी डिसेंट है। और इसमें आपको 214 लीटर का बूट स्पेस मिलता था। इतना खास कुछ बूट स्पेस है नहीं, ठीक ठाक बूट स्पेस है। लेआउट भी काफ़ी रेक्टेंगुलर है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एक बड़ी सी बैग आ जाएगी, एक सॉफ्ट बैग आ जाएगी और आपका बूट हो जाएगा फुल। और यहाँ पर आपको बूट लैम्प भी मिलता था और ये काफ़ी काम आता है अंधेरे में बूट लैम्प वगैरह। और यहाँ पर आपको पार्सल शेल्फ भी मिल जाता था, उस वक्त भी मिलता था ये पार्सल शेल्फ। और पार्सल शेल्फ के ऊपर उस वक्त ना स्पीकर वगैरह लगाने की प्रथा हुआ करती थी, तो उसके ऊपर स्पीकर लगाने के लिए जगह नहीं हुआ करती थी, तो यहाँ पर पार्सल शेल्फ के ऊपर स्पीकर माउंट किए जाते थे यहाँ पर। अब यहाँ पर ना आपको इस गाड़ी में भी 60-40 स्प्लिट सीट का ऑप्शन मिलता था। और ये स्प्लिट सीट ना एक स्पेशल फंक्शन के साथ आया करती थी, वो मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड रुकना जरा। ये है 60% फोल्डिंग सीट और ये है 40% फोल्डिंग सीट। ये कर देता हूँ मैं साइड में, कुछ ऐसे लीवर आया करते थे तभी, तो ये लीवर खींच दिया मैंने, ये सीट कर दी नीचे और इसको आप टम्बल भी कर सकते हो। तो ये देख रहे हो आप, ये सीट कंप्लीटली टम्बल हो चुकी है, मतलब ये फ्लोर जो है ये कंप्लीट फ्लैट हो चुका है। अगर यहाँ पर किसी एक इंसान को बैठना है तो बैठ सकता है। अगर 40% सीट यानी कि कुछ पतला सामान है तो वो सीट भी आप उसी तरह से फोल्ड करके टम्बल डाउन कर सकते हो। ये देख पा रहे होंगे आप, ये सीट कंप्लीटली टम्बल हो चुकी है। तो आजकल की गाड़ियों में ये टम्बल डाउन वाला फीचर क्यों नहीं आता भाई साहब?
कितना अच्छा, कितना बढ़िया फीचर था ये। स्पेस दिखा देता हूँ एक बार आपको। स्पेस तो भरपूर दिया गया था इस गाड़ी में, भले ही ये कार मिनी कार हो, लेकिन आपको स्पेस बहुत मिलता था। अब मैं रेयर सीट पर बैठ चुका हूँ और ये देखो, ये जो गाड़ी की सीट है मैंने अपने ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट की है। और यहाँ पर लेग रूम देखो यार, कितना होगा ये, ढाई इंच का नी रूम मुझे मिल रहा है और लेग रूम भी काफ़ी सफिशिएंट मिल रहा है मुझे। कोई भी दिक्कत परेशानी यहाँ पर नहीं है मुझे इस पर्टिकुलर कार की सीट से। हालांकि अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा कम है, थोड़ी सी छोटी सीट है, लेकिन मुझे इतनी कोई शिकायत नहीं है इसमें भी। यहाँ पर सेंट्रल टनल जरूर दिखेगा आपको, तो दो लोग बड़े आसानी से बैठ सकते हैं। जो बीच में पैसेंजर बैठेगा ना, उसको पैर रखने में हल्की फुल्की दिक्कत परेशानी हो सकती है। यहाँ पर ना कोई charging socket, bottle holder, cup holder कुछ नहीं मिलता है पीछे की तरफ। यहाँ पर हैंड ब्रेक लीवर दिया गया है और यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते थे दोनों ही रेयर पैसेंजर्स के लिए और को ड्राइवर के लिए भी आपको ग्रैब हैंडल दिया गया था। हेड रूम की अगर बात करें तो हेडरूम भी ठीक ठाक है, लगभग एक इंच की हेडरूम मेरे लिए मिल रही है। छः फीट का बंदा है, छः फीट के ऊपर हाइट वाले बंदे भी बैठ सकते हैं, थोड़ा सा नीचे होके उनको बैठना पड़ेगा लेकिन बैठ सकते हैं, एडजस्ट हो सकते हैं, ऐसी कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। क्योंकि इस गाड़ी का डिज़ाइन जो है ना काफ़ी टॉल था, तो यहाँ पर छः फीट से ज़्यादा हाइट वाले बंदे भी बड़े आसानी से बैठ सकते हैं। हालांकि इसमें एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं थे। अब उस वक्त मैं आपको बता दूं कि तीन लाख रुपए में ये गाड़ी आया करती थी, उस वक्त भी इतनी सारी चीज़ें मिलती थी। आप सीट्स की फैब्रिक देखो, जो डिज़ाइन वगैरह आपको मिलता था, ये देखना, उस वक्त तीन लाख में आपको इतनी सारी चीज़ें मिलती थी। सीट की विड्थ की बात करें तो काफ़ी वाइड सीट्स थी। तीन मीडियम साइज के एडल्ट्स भी बड़े आसानी से यहाँ पर बैठ सकते हैं। यहाँ पर आपको एक और खास बात बताता हूँ, ये जो थर्ड वेरिएंट था ना, इसमें आपको सेमी लेदरेट सीट्स मिलती थी, यानी कि ये जो कपड़ा है ये आप देख पा रहे हो ना, ये लेदरेट फिनिश में है और आगे की तरफ जो कपड़ा है ये फैब्रिक फिनिश में है। तो साइड्स एंड रेयर में आपको लेदरेट फिनिश में कपड़ा मिलता था, भले वो हेडरेस्ट हो या भले वो पूरी सीट हो उसके लिए। तो ये देख पा रहे हो, ये तीन लाख में ये सारी चीजें मिल रही है यार, मतलब क्या बोलोगे आप इस चीज को अभी। अब आगे भी आपको दिखाता हूँ, आगे भी काफी मजेदार चीजें हैं। आज की गाड़ियों के मुकाबले जो छः छः सात सात लाख की गाड़ी आती है, उसके मुकाबले इस गाड़ी का स्पेस कैसा लगा ये आप मुझे जरूर बताना। तो अब मैं आ चुका हूँ इस गाड़ी के फ्रंट सीट के ऊपर और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील। स्टीयरिंग व्हील काफी बड़ा दिख रहा है और यहाँ पर स्टीयरिंग व्हील काफी बड़ा है भी। और ये जो पूरा सेक्शन देख रहे हो ना आप, ये पूरा सेक्शन हॉर्न के लिए दिया गया था, तो आप कहीं से भी प्रेस करोगे ना तो हॉर्न बजेगा। एक मिनट में आपको दिखा देता हूँ, इग्निशन ऑन कर देते हैं गाड़ी का, और यहाँ पर भी आप दबाओगे, कहीं से भी आप दबाओगे ना तो हॉर्न बजेगा यहाँ का। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ थी यहाँ पर। हालांकि स्टीयरिंग कंट्रोल्स तो उस वक्त आते ही नहीं थे और लेदर रैपिंग वगैरह की भी कोई प्रथा थी नहीं, तो लेदर रैपिंग वगैरह भी यहाँ पर नहीं मिलता था। और ये जो लीवर है, ये जो स्विच आप देख पा रहे होंगे, ये है हेडलैम्प लेवलर स्विच। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड का जो सारा स्टॉक है ये वाइपर कंट्रोल्स के लिए मिलता है और उस वक्त भी ना आपको अगर देखें तो ये स्प्रिंकलर्स वगैरह दिए जाते थे वाइपर्स के लिए और राइट साइड का जो कंट्रोल है ये सारा हेडलैम्प कंट्रोल्स के लिए दिया गया है। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो यहाँ पर कंप्लीट एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। लेफ्ट साइड स्पीडोमीटर के लिए है, राइट साइड में टैकोमीटर मिलता है। 8000 आरपीएम तक की रेड लाइन दी गई है और यहाँ पर सारे आपको वार्निंग लाइट्स मिल जाते हैं। साइड एसी वेंट्स कुछ इस तरह से मिलते थे, आपको वेंट बंद करना है तो ये, ओपन करना है तो ये, सिंपल, एकदम सिंपल। यहाँ पर कुछ बटन्स आया करते थे टॉप मॉडल में। यहाँ पर ना आपको इलेक्ट्रिक मिरर एडजस्टमेंट के लिए बटन आया करता था एक तो इस तरफ। अब ओ आर वी एम्स आप इस तरह से एडजस्ट कर सकते हो इस स्टिक की मदद से। खाली स्टिक नहीं है ये देखना, यहाँ पर भी काफी अच्छी तरीके से ये कवर किया गया है, ये देखो। अब यहाँ पर भी ना आपको स्टोरेज स्पेस मिलती थी, यहाँ पर तो फिलहाल मास्क पड़ा हुआ है। यहाँ पर स्टोरेज स्पेस देख रहे हो आप, इतनी स्टोरेज स्पेस है। यहाँ पर फ़ोन आसानी से आ जाएगा, जो फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन वगैरह है, वॉलेट वगैरह है, ये सारी चीज़ें आपको आसानी से यहाँ पर रखने को हो जाएगी। बॉनेट हुड ओपन करने के लिए लीवर यहाँ पर है, फ्यूल लिड ओपन करने के लिए और टेल गेट ओपन करने के लिए लीवर्स यहाँ पर है। अब बात करते हैं सेंटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं एयर कंडीशनिंग के, एसी वेंट्स यहाँ पर ऑन ऑफ करने के लिए, हजार्ड लैंप ऑन ऑफ करने के लिए टॉगल इस तरफ मिलता है। यहाँ पर आपको क्लॉक भी दिया गया था, यहाँ पर आवर्स, मिनट्स एंड सेकंड्स के लिए एच एम जेड मेंशन किया गया है। यहाँ पर ये डैशबोर्ड के ऊपर आप काफ़ी सारी चीज़ें रख सकते हो, जैसे यहाँ पर टिश्यू बॉक्स रखा गया है, वैसे आप और भी सारी चीज़ें यहाँ पर रख सकते हो। ऊपर की तरफ यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ट्विटर्स की प्लेसमेंट के लिए जगह हुआ करती थी। तो एक दो स्पीकर दोनों ही डोर पैड्स में और दो ट्विटर्स यहाँ पर डैशबोर्ड के ऊपर, इतने स्पीकर की ही जगह थी यहाँ पर, पीछे की तरफ कोई जगह नहीं है स्पीकर ट्विटर के लिए। अब एक और चीज मैं बताऊं, ये देखो यहाँ पर भी आपको एक ट्रे मिलता था जहां पर इस सिस्टम का रिमोट रखा गया है इस वक्त, लेकिन ये ट्रे भी काफी डीप है, ये आप देख पा रहे हो। यहाँ पर आप वॉलेट वॉलेट भी रख सकते हो यार, मतलब दिखाई देता हो आपको रख के मैं। ये देखो, ये वॉलेट बड़े आसानी से घुस गया और ये बंद भी हो गया। ये देखो स्टोरेज स्पेस यहाँ यहाँ ऐसी ऐसी जगहों पर दी है ना, मतलब भाई साहब क्या ही बोलूं मैं, थोड़ी सी निकालने में दिक्कत जरूर हो रही है लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, रख पा रहा हूँ वही बड़ी बात है। नीचे भी स्टोरेज स्पेस है, ये हटा दिया तो यहाँ पर भी स्टोरेज स्पेस आपको मिल जाएगी। यहाँ पर भी वॉलेट रख सकते हो, फोन रख सकते हो, कोई भी चीज़ रख सकते हो। ये क्या है, अब टॉप मॉडल जो आता था ना, वहां पर इस तरफ ऑल फोर पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते थे, एक दो तीन चार, और विंडो लॉक करने के लिए बटन भी यहीं पर मिलता था। ये वेरिएंट में आपको पावर विंडोज नहीं मिलते हैं, तो यहाँ पर इस तरह की कवरिंग भी दी गई है और ये सिल्वर फिनिश में दिया गया है जो कि काफी खूबसूरत लग रहा है। अगर आप देखोगे ना इसे तो काफी खूबसूरत लग रहा है ये देखने में। यहाँ पर फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी आती थी। गियर लीवर के अराउंड लेदर रैपिंग मिलती थी, गियर नॉब के अराउंड भी लेदर रैपिंग मिलती थी। हालांकि ये काफी फेड हो चुका है। वन टू थ्री फोर फाइव और रिवर्स यहाँ पर इस तरह से मिलते थे, one two three four five and reverse.
और यहाँ पर 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट भी आपको मिलता था, कवरिंग भी दी गई थी। हैंड ब्रेक लीवर यहाँ पर दिया है, कोई आर्मरेस्ट वार्मरेस्ट उस वक्त आता ही नहीं था, कोई प्रथा नहीं थी आर्मरेस्ट वगैरह देने की। अब यहाँ पर आपको मिलता था ग्लो बॉक्स। ग्लो बॉक्स का साइज उस वक्त भी काफ़ी अच्छा था tata मोटर्स का, और आज भी ग्लो बॉक्स के मामले में tata मोटर्स बड़ी दिलदार है, बड़े बड़े ग्लो बॉक्स दे देती है। कप होल्डर्स इस तरफ थे, अब कप होल्डर्स अंदर देने का कोई ऐसा मतलब नहीं बनता है, कोई ऐसा खोल के तो मतलब कप वगैरह रखेगा नहीं, लेकिन चलो दे दिए थे। यहाँ पर देख रहे हो आप, अच्छी खासी टेक्सचर भी दी है ताकि आपका जो कप है, बॉटल है, वो स्लिप ना हो, इसके लिए ये काफ़ी अच्छा खासा टेक्सचर दिया है। आईआरवीएम की बात करें तो नॉर्मल आईआरवीएम है, कोई डे नाइट फंक्शन नहीं है, नॉर्मल आईआरवीएम है। आपके ऊपर लाइट वाइट आया तो आप हाथ से ऐसा ऐसा कर सकते हो, इसमें यह बटन वटन कुछ नहीं है, ना ही इसमें वो लीवर है जिससे आप डे नाइट एडजस्ट कर सकते हो। ऊपर कैबिन लैंप है, हैलोजन कैबिन लैंप है, यहाँ से आप ये दो छोटे छोटे लाइट्स भी ऑन कर सकते हो, रोशनी काफ़ी अच्छी है। को ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर वैनिटी मिरर मिल जाता है आपको, ये देख रहे हो, काफी अच्छे साइज का वैनिटी मिरर मिल जाता है। और ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर आजकल वो एक सीधी सी पट्टी दे देते हैं ना, उस वक्त tata मोटर्स देखो कितनी दिलदार थी यहाँ पर, क्योंकि इसमें सीढ़ी लगती है तो इसलिए ये सीढ़ी यहाँ पर रखी गई है। आप बोलोगे सीढ़ी कौन यूज करता है आजकल, तो यहाँ पर सीढ़ी लगाने के लिए जगह मिलती है, इसलिए ये जो सीढ़ीज है पुरानी वाली ये रखी गई है। यहाँ पर देखो quality of material, attention to detail देखो यार। टिकट होल्डर मतलब वो पट्टा दे दिया, ऐसा नहीं किया है, काफी अच्छा खासा स्पेस दिया है जिसके पीछे आप अपना टिकट होल्डर जैसे ये सीडी कवर वगैरह रखा है, इस पर्पस के लिए दिया गया था ये। और ये गाड़ी जो थी ये tata मोटर्स की पहली इंडियन मेड hatchback कार थी जो उन्होंने अपने ही प्लांट में मेड इन india बनाई थी, और इसी गाड़ी से tata मोटर्स का सफर शुरू हुआ था और आज देखो कहाँ से कहाँ तक पहुंच गए ये लोग। तो दोस्तों यही था मेरा आज का review video Tata Indica Xeta के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए। आपको ये tata मोटर्स की पहली गाड़ी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी अगली Review वीडियो में, तब तक के लिए drive safe, take care, bye bye.